हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों HTET का एग्ज़ाम नज़दीक है, उसके लिए एक इम्पोर्टेंट क्लास हिंदी में दोस्तों जो उपन्यास है, मेन मेन इम्पोर्टेंट उपन्यास जो हैं दोस्तों, उनकी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है। तो यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर, ज़रूर करिएगा, बस साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। HTET एग्ज़ाम में दोस्तों हिंदी आती है तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों। व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहला उपन्यास है दोस्तों देवरानी जेठानी की कहानी। तो देवरानी जेठानी की कहानी जो उपन्यास है उसके राइटर हैं पंडित गौरीदत्त। पंडित गौरीदत्त के द्वारा ये जो है उपन्यास लिखा गया है। अगला उपन्यास है दोस्तों जो लाला श्रीनिवास दास के द्वारा लिखा गया परीक्षा गुरु। ये दोस्तों अभी देखिए एक परीक्षा मंत्र जो है ना, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी एग्जाम वॉरियर्स की जो है ना एक सीरीज चलाई हुई थी। जो एग्जाम वॉरियर्स हैं दोस्तों, जो स्कूलों में बच्चे दसवीं बारहवीं आठवीं दसवीं बारहवीं की परीक्षा देते हैं, उनके लिए एक एग्जाम वॉरियर जो बुक लिखी थी, जो बताया जाता है बार बार कि एग्जाम में किस तरीके से जो ना माइंड पर प्रेशर को दूर करना है, जो प्रेशर एग्जाम प्रेशर होता है उसको दूर करना है। तो इसी प्रकार से जो हिंदी में जो उपन्यास लिखा गया था परीक्षा गुरु, वो लिखा गया था लाला श्रीनिवास दास के द्वारा। उसके बाद अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों गोदान। गोदान लिखा गया था प्रेमचंद के द्वारा दोस्तों। बहुत सारे एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, यही रिपीट होता, तो इसको ध्यान से कर लेना। गोदान, गोदान जो उपन्यास है उसके राइटर हैं प्रेमचंद। अगला है शेखर एक जीवनी। शेखर एक जीवनी यह दोस्तों अज्ञेय की, अज्ञेय के द्वारा ये लिखा गया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी की अगली है दोस्तों बाण भट्ट की आत्मकथा। तो बाण भट्ट की आत्मकथा लिखी गई है हजारी प्रसाद द्विवेदी। दोस्तों वैसे बाण भट्ट की जो पुस्तकें हैं वे आपको हिस्ट्री में जिक्र मिलता है, जो एग्जाम्स में बार बार पूछी जाती है, पूछी जाती है, उसका नाम है कादम्बरी। बाण भट्ट की जो है दोस्तों उसका नाम है कादम्बरी, जो हजारी प्रसाद द्विवेदी है इन्होंने लिखी थी बाण भट्ट की आत्मकथा उपन्यास लिखा था। उसके बाद जो अगला दोस्तों ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, मैला आंचल। मैला आंचल जो है वो उपन्यास अभी आपका फणीश्वर नाथ रेणु का, फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा लिखा गया है दोस्तों मैला आंचल उपन्यास। अगला है झूठा सच। झूठा सच है आपका यशपाल के द्वारा लिखा गया है झूठा सच। अगला है तमस। तमस लिखा गया है दोस्तों भीष्म साहनी के द्वारा, भीष्म साहनी के द्वारा यह तमस उपन्यास लिखा गया है। उससे अगला दोस्तों राग दरबारी। राग दरबारी के जो रचयिता हैं उपन्यास के श्री लाल शुक्ल। उसके बाद दोस्तों कृष्णा सोबती मोस्ट इंपॉर्टेंट है 2017 का दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको भी दिया गया था। और ये ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है ना दोस्तों इनसे कम से कम 10 से 15 बार आपका एग्जाम में बार बार क्वेश्चन यही रिपीट हुआ था कि कृष्णा सोबती को ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला। तो बेस्ट राइटर को ये उपन्यास मिलता है ज्ञानपीठ पुरस्कार दोस्तों। तो कृष्णा सोबती का आपका जिंदगी नामा, जिंदगी नामा जो उपन्यास है वो कृष्णा सोबती का है। अगला है भी आपका बंटी। आपका बंटी जो उपन्यास है दोस्तों वो है मन्नू भंडारी के द्वारा लिखा गया है। आपका उपन्यास जो ना आपका बंटी दोस्तों, आपका उपन्यास नहीं, आपका बंटी जो उपन्यास है वो लिखा गया है मन्नू भंडारी के द्वारा। अगला भी इम्पोर्टेंट है दोस्तों, धरती धरती धन्य अपना, धरती धन्य अपना उपन्यास है जगदीश चंद्र के द्वारा। उसके बाद दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो गीता महोत्सव दोस्तों आप सभी जानते हैं अभी मनाया जा रहा है, तो वो है जो पार्टनर देश उसमें है नेपाल और पार्टनर राज्य मध्य प्रदेश, और गीता जयंती जो उत्सव वो मनाया जाता है कुरुक्षेत्र में दोस्तों। ये दोनों पॉइंट भी ध्यान रख लेना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए है। इसके बाद दोस्तों हम देखें एक वीडियो ये भी बनेगी आपकी जीवनी वगैरह गद्य वगैरह, तो अभी ये उपन्यास चल रहे हैं दोस्तों। अगला आपका भी ये आपका होगा दोस्तों परीक्षा गुरु झूठा सच भी साहनी आपका बंटी धरती धर्म ने अपना। उसके बाद कर लेते हैं दोस्तों आपकी आत्मकथाएं, जीवनी और अन्य गद्य जो हैं दोस्तों ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। तो जो आत्मकथाएं लिखी गई हैं, जो जीवनी है, जो अन्य गद्य विधाएँ हैं। तो सबसे पहला अभी माटी की मूर्ति। माटी की मूर्ति आपकी दोस्तों है रामवृक्ष बेनीपुरी की। किसकी? रामवृक्ष बेनीपुरी की यह रचना है। महादेवी वर्मा को भी दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल चुका है, बहुत ही फेमस राइटर हैं और बहुत सारे उपन्यास दोस्तों इनसे लिखे गए हैं, लेकिन जो एग्जाम में पूछे गए हैं रिपीटेड हैं, उन्हीं को एक बार इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। महादेवी वर्मा के द्वारा है ठकुरी बाबा, ठकुरी बाबा जो इनकी रचना है। अगला तुलसीदास, तुलसीदास की है मुर्दहिया, मुर्दहिया। अगला है प्रेमचंद घर में, तो ये उपन्यास लिखा गया है शिवरानी देवी के द्वारा ये रचना या उपन्यास लिखा गया है। उसके बाद अगला मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों मन्नू भंडारी के द्वारा रचित है यह एक कहानी यह भी। तो मन्नू भंडारी का भी पूछा गया दोस्तों, एक कहानी यह भी रचना या उपन्यास के द्वारा लिखा गया है। एक क्वेश्चन एक एग्जाम में पूछा गया था ये क्वेश्चन, तो मन्नू मन्नू भंडारी ध्यान रखना। अगला भी मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों आवारा मसीहा। आवारा मसीहा रचनाकार के रचनाकार कौन है? तो विष्णु प्रभाकर। उसके बाद अगला दोस्तों है हरिवंश राय बच्चन के द्वारा लिखा गया है क्या भूलूं क्या, क्या याद करूं। तो हरिवंश बच्चन ने किसकी रचना की है? एक ये रचनाकार हैं दोस्तों, क्या भूलूं क्या याद करूं, इसकी जो है रचना इन्होंने की है। उसके बाद अगला दोस्तों रमणिका गुप्ता के द्वारा लिखा गया है आप हुदरी, आप हुदरी यहाँ पर लिखा गया है। हरिशंकर परसाई ने लिखा दोस्तों भोलाराम का जीव, भोलाराम का जीव। अगला भी मोस्ट इंपोर्टेंट है कृष्ण चंद्र के द्वारा लिखा गया दोस्तों जामुन का पेड़। कई एग्जाम में ये भी देखने को मिला है कृष्ण चंद्र उपन्यास के जो गद्य है इसके रचयिता कौन है? तो ये इन्होंने लिखा है जामुन का पेड़। अगला है दिनकर। दिनकर ने लिखा दोस्तों संस्कृति के चार अध्याय। संस्कृति के चार अध्याय हैं दिनकर के द्वारा। अगला भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट इसे कहूँगा दोस्तों, एक लेखक की डायरी, इस साहित्य, इसके साहित्यकार कौन है दोस्तों? तो मुक्तिबोध। एक लेखक की डायरी के साहित्यकार कौन है? मुक्तिबोध। तीन से चार बार ये क्वेश्चन दोस्तों रिपीटेड हुआ है, मैंने देखा है एग्जाम्स में, तो मुक्तिबोध इसके रचनाकार रहेंगे। राहुल सांकृत्यायन की है दोस्तों मेरी तिब्बत यात्रा, और इनका हिंदी के साथ साथ दोस्तों हरियाणा के जो इतिहास में भी बहुत बार जिक्र मिलता है, हरियाणा को भी इन्होंने नाम दिया था दोस्तों हरियाणा। ठीक है, राहुल सांकृत्यायन दोस्तों मेरी तिब्बत यात्रा। उसके बाद अजय है दोस्तों, अजय ने लिखी अरे यायावर रहेगा याद, अजय अरे यायावर रहेगा याद। तो दोस्तों ये कुछ महत्वपूर्ण उपन्यास, आत्मकथाएं, जीवनी और गद्य विधाएं थी जो स्टेट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ से अगर थोड़ा सा भी साहित्य की तरफ हिंदी में जाता तो दोस्तों क्वेश्चन यहाँ से उठा सकता है। तो वीडियो को पूरी देखना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना जिनका भी स्टेट एग्जाम है, एक बार इस वीडियो को जरूर दोस्तों देख लेना, क्या पता यहाँ से क्वेश्चन उठ जाए और आपका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। हम यही चाहते हैं क्योंकि एक एक नंबर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।